अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग समझ लेते हैं आप लोग के टेंथ क्लास के उर्दू बुक का अगला चैप्टर जिसका नाम है Aaryabhatt aur Taregna. ये चैप्टर नंबर 11 है और ये भी एक तरह का क्या है, मजमून है, निबंध है। और इस चैप्टर के कोई भी राइटर नहीं है, मतलब इस चैप्टर के मुसन्निफ़ कोई नहीं है। ये चैप्टर आप लोगों के जानकारी के तौर पर बना दिया गया है और आप लोगों को ये चीज़ जाननी चाहिए। बहुत ही नॉलेज से भरा हुआ ये चैप्टर है। आप लोग इस चैप्टर का टाइटल नाम देखकर सोच रहे होंगे कि बकवास चैप्टर होगा, इसमें कुछ खास नहीं होगा, लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं कि टाइटल से देखकर आप लोग किसी भी चीज़ को जज नहीं कीजिएगा। वो लाइन आपको याद है ना कि डोंट जज a book by its cover, किसी भी किताब को उसके कवर से नहीं जज करना चाहिए। बिल्कुल उसी तरह इस मजमून को ना आप लोग टाइटल से जज नहीं कीजिए, इसके अंदर जाकर पढ़िए और समझिए। इसमें बहुत नॉलेज से भरपूर ये चैप्टर है और बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को जानना ज़रूरी भी है। अब चलिए ज़रा इस चैप्टर को समझ लेते हैं। ये एक मजमून है, निबंध है और ये मजमून किस पर लिखा गया है, तो हमारे Aaryabhatt पर लिखा गया है। अब ये Aaryabhatt Kaun hai ये जानना बेहद ज़रूरी है। हमारे Aaryabhatt महान साइंटिस्टों में से एक है, मतलब Aaryabhatt हमारे क्या है, एक साइंटिस्ट है, याद रखिएगा। और वैज्ञानिक को यानी कि साइंटिस्ट को उर्दू में क्या बोलते हैं, तो साइंसदां बोलते हैं, ये भी याद रखना है। तो हमारे Aaryabhatt महान साइंसदाओं में से एक है, ठीक है। इन्होंने ही सबसे पहले ज़ीरो का आविष्कार किया है। ज़ीरो, शून्य, शून्य जो आप लोग लिखते हैं ना ज़ीरो, उन्होंने ही सबसे पहले ज़ीरो का इस्तेमाल किया था और इन्होंने ही सबसे पहले उसकी खोज की, डिस्कवर की, ठीक है। उसके साथ बहुत सारे इन्होंने खोज की, चमत्कार किए। Aaryabhatt ने इसके साथ साथ पॉइंट का भी आविष्कार किया। आप लोग दशमलव लिखते हैं ना, पॉइंट, पॉइंट का भी आविष्कारक कौन है, हमारे Aaryabhatt हैं। और यहाँ तक इस दुनिया के लोगों को ये भी नहीं मालूम था कि हम लोगों का जो पृथ्वी है, पहले के ज़माने में लोगों को ये भी नहीं मालूम था कि जो हम लोगों का पृथ्वी है वो गोल है। पहले के लोग क्या सोचते थे और क्या जानते थे कि हम लोगों का अर्थ जो पृथ्वी है वो चपटी है। और हमारे Aaryabhatt ही एक पहले साइंटिस्ट थे जिन्होंने हमें बताया कि हम लोगों का जो पृथ्वी है अर्थ, वो गोल होती है, सर्किल शेप में होता है, ठीक है। और यही बात इन्होंने साबित भी कर दी, प्रूफ भी कर दी और तभी से सभी लोगों को, इस दुनिया के सभी लोगों को मालूम चल गया कि हम लोगों का पृथ्वी चपटा नहीं गोल होता है। इस तरीके से बहुत सारे इन्होंने आविष्कार किए हैं, खोज किए हैं। इन्होंने ये भी बताया है कि grahan kyu lagta hai, कैसे लगता है, grahan kya hai, ये सारी चीज़ें, इक्लिप्स किसे कहते हैं, ठीक है, बहुत सारी। और ताज्जुब की बात यह है कि ये जो खोज किए थे Aaryabhatt, आज से डेढ़ हज़ार साल पहले ही कर कर वो क्या हो गए थे, इस दुनिया से चले गए, इंतकाल कर गए, ठीक है। तो उनके बारे में तो जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज से जो अभी हम लोग देख पा रहे हैं grahan kyu lagta hai, अभी हमारे माइंड में सवाल आता है कि चांद क्यों निकलता है, सूरज क्यों डूबता है, grahan kyu lagta hai, कैसे लगता है। अभी के ज़माने में जो हम लोगों के माइंड में क्वेश्चन आता है वो आज से डेढ़ हज़ार साल पहले Aaryabhatt के माइंड में भी क्वेश्चन उठ गया था और उन्होंने इस चीज़ की खोज भी कर दी।
ठीक है, तो इनके बारे में तो जानना ज़रूरी भी है। तो ज़रा अब हम लोग Aaryabhatt के बारे में समझते हैं। देखिए, Aaryabhatt की जो पैदाइश हुई थी ये तो पता लगाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल था, लेकिन फिर भी हमारे खोजकर्ता जो है वो पता लगाए और उन्हें मालूम चला कि Aaryabhatt की जो पैदाइश हुई थी, उनका जन्म पटना के मगरिब खगोल में हुई थी। कब? चार सौ छिहत्तर ईस्वी में। पटना के मगरिब मतलब पश्चिम में, वेस्ट में, और खगोल नाम का कोई जगह था वहाँ पर हुआ था चार सौ छिहत्तर ईस्वी में। अभी तो दो हज़ार इक्कीस चल रहा है, सोचिए आज से कितना साल पहले चार सौ छिहत्तर ईस्वी में उनकी पैदाइश हो गई थी और वो अट्ठासी साल जिए थे। ठीक है, उनकी ज़िंदगी अट्ठासी साल के बाद वो पाँच सौ चौंसठ ईस्वी में क्या हो गए, उनकी इंतकाल हो गई, वो इस दुनिया से रुखसत हो गए। ठीक है, लेकिन वो हम लोगों के लिए बहुत अच्छी अच्छी खोज भी की और बहुत अच्छी अच्छी किताबों भी लिखे और आ, आज अभी के जो डेट में साइंटिस्ट हैं हम लोगों के, वो Aaryabhatt की किताबों से हेल्प लेते हैं। ठीक, तहकीकी कामों के लिए तजर्बागाह पटना से 30 किलोमीटर जुनूब में मसूरी के नज़दीक Taregna में कायम किया। इसका क्या मतलब है, ज़रा इसको समझिए। वो अपने तहकीकी कामों के लिए यानी कि रिसर्च करने के लिए वो जो खोज किया करते थे उसके लिए उन्होंने एक तजर्बागाह खोला था, यानी कि रिसर्च सेंटर खोला था। कहाँ खोला था? तो पटना से तीस किलोमीटर जुनूब, जुनूब मतलब दक्षिण की ओर, दक्षिण की ओर, मसूरी के नज़दीक, दक्षिण की ओर कोई मसूरी जगह है उसके नज़दीक ही है हम लोगों का तिरेंग Taregna, और वहीं पर उन्होंने अपना रिसर्च सेंटर खोला था Taregna में ही, और वहीं पर वो बैठकर रिसर्च किया करते थे, खोज किया करते थे, और वहीं पर उन्होंने बहुत सारी किताबों को लिखा। मशहूर किताबें हैं आर्य सिद्धांत और तंत्र, ऐसे बहुत सारे उन्होंने किताबों को लिखा। ठीक है, तो उनका क्या था, रिसर्च सेंटर कहाँ था? Taregna, ये नहीं भूलना है। तो Aaryabhatt aur Taregna लिंक हो पा रहा है आप लोगों को, क्यों ये नाम दिया गया है? क्योंकि Aaryabhatt एक साइंटिस्ट थे और इनका रिसर्च सेंटर था Taregna, ये इम्पोर्टेंट है। उसके साथ साथ देखिए ज़रा, पटना गया रेलवे लाइन में मसूरी स्टेशन का नाम Taregna रखा गया, और मसूरी के पास ही है Taregna, इसीलिए मसूरी स्टेशन का नाम Taregna ही रख दिया गया। ठीक है, और Taregna पश्चिम में सोन नदी और पूरब में पुनपुन नदी के बीच में है। जरा इसको ध्यान में रखिएगा, सोन नदी और पुनपुन नदी। पश्चिम में देखिए, पश्चिम में सोन नदी है और पूरब में क्या है, पूरब में पुनपुन नदी है। इन दोनों के बीच में हम लोगों का Taregna. कैसे याद रखेंगे? पू से पू से पूरब और पू से पुनपुन नदी। ठीक है, तो पुनपुन नदी और पश्चिम में क्या है, सोन नदी, और इन दोनों के बीच हम लोगों का Taregna है। ये आप लोगों को कुल मिलाकर याद रखना है। वहाँ सालों भर आसमान साफ रहता है, मतलब Taregna में हमेशा सालों भर आसमान साफ रहता है, बादल जो है ना, बारिश वहाँ पर कम ही होती है, ज़्यादातर वहाँ पर आसमान साफ देखा जाता है, क्लाइमेट वहाँ का बहुत बढ़िया होता है। ठीक है, आगे देखिए, Taregna जो है हिंदी जुबान का लफ्ज़ है। Taregna हिंदी जुबान का लफ्ज़ है, हिंदी भाषा का लफ्ज़ है, जिसका मानी होता है तारे गिनना। और शायद इसी वजह से उस जगह का नाम क्या रख दिया गया, Taregna रख दिया गया, क्योंकि वहाँ पर आसमान साफ रहता है और तारे साफ-साफ दिखाई देते हैं, तो वहाँ पर आराम से बैठकर तारे, तारे गिना जा सकता है, इसीलिए क्या रख दिया गया इसका नाम Taregna. Taregna का मतलब तारे गिनना, ये याद रखिएगा। आगे देखिए, Aaryabhatt ने 60 फीट की बुलंदी का एक टेला बनाया था, मतलब 60 फीट लंबाई का एक टेला बना दिया था, और जिस पर वो बैठकर रात भर तारों को और सैयारों के बारे में तहकीक करते रहते। उस पर बैठकर 60 फीट के टेला पर बैठकर वो रात भर क्या करते, रात तारों के बारे में और सैयारा यानी कि प्लानट के बारे में रिसर्च किया करते थे। ठीक है, तो ये हो गया हम लोग के Aaryabhatt के बारे में। अब ज़रा समझ लेते हैं कि ग्रहण किसे कहते हैं, इक्लिप्स किसे कहते हैं। बहुत ही मज़ेदार टॉपिक है, समझने में भी मज़ा आएगा। पहले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए ज़रा आगे समझते हैं कि ग्रहण किसे कहते हैं। देखिए, ग्रहण को इंग्लिश में बोला जाता है इक्लिप्स और हिंदी में बोला जाता है ग्रहण। ठीक है, हिंदी और उर्दू में थोड़ा सा का डिफरेंस होता है। उर्दू में ग्रहण और हिंदी में ग्रहण, प्रोनाउंसिएशन का थोड़ा सा डिफरेंस होता है। ठीक है, इसको ध्यान रखना है। तो बात आती है कि ग्रहण यानी कि इक्लिप्स किसे कहते हैं। तो देखिए, किसी ग्रह यानी कि प्लानेट का, ग्रह को उर्दू में क्या बोलते हैं, सैयारा। तो किसी प्लानेट का यानी कि ग्रह का दूसरे ग्रह से कुछ या फिर पूरा हिस्सा ढक जाना ग्रहण कहलाता है। कोई सैयारा है, प्लानेट है, अगर उस प्लानेट पर कोई दूसरे ग्रह, दूसरे प्लानेट का परछाई पड़ने लगे, साया पड़ने लगे, जिससे वो पूरा ग्रह क्या होता है, ढक जाता है या फिर उसका कुछ हिस्सा ढक जाता है, उसी को बोलते हैं ग्रहण। ठीक है, इक्लिप्स। अब ग्रहण दो प्रकार का होता है, दो तरीके से ग्रहण लगता है। एक तो लगता है सूरज ग्रहण, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं solar eclipse, और दूसरा होता है चंद्र ग्रहण, जिसको बोला जाता है लूनर इक्लिप्स। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं सूरज ग्रहण को solar eclipse किसे कहते हैं। देखिए, ये हम लोगों का सूरज है, सन, और इस सूरज के चारों तरफ हम लोगों का जो पृथ्वी होता है ना, वो चक्कर लगाते रहता है इस तरह गोल गोल। यहाँ तक कि ये पृथ्वी खुद भी इस तरह घूमता है और घूमते घूमते सूरज के चारों तरफ भी चक्कर लगाता रहता है। ठीक है, जिस तरह ये पृथ्वी हम लोगों का सूरज का चक्कर लगाता है, बिल्कुल उसी तरह हम लोगों का जो चांद होता है, मून, वो भी पृथ्वी का चक्कर लगाता रहता है। ठीक है, तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। तो जब चांद चक्कर लगाते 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 सूरज और पृथ्वी के बीच में आ जाता है, तो ये जो सूरज से जो किरणें जा रही थी पृथ्वी पर, उसको ये चांद क्या कर लेता है, ढक लेता है, रोक लेता है। ठीक है, और इस चांद की परछाई इस पृथ्वी पर पड़ने लगती है, और जिस देश में ये परछाई पड़ती है, ये साया पड़ता है चांद का, उस देश में बोला जाता है कि जो सूरज है वो कटा हुआ या फिर ढका हुआ दिख रहा है, इसका मतलब सूरज ग्रहण लग गया है। क्यों लगा है? क्योंकि बीच में चांद आ गया, इससे जो किरणें आ रही थी, प्रकाश आ रही थी, ये चांद ने रोक लिया और चांद की परछाई जिस देश में पड़ने लगी उस देश में सूरज ग्रहण हो गया। ठीक है, तो सूरज ग्रहण समझ में आ गया। सूरज और पृथ्वी के बीच में चांद आता है, जिसके वजह से प्रकाश हम तक नहीं पहुंच पाता है और चांद सूरज को ढक लेता है, जिसके वजह से सूरज ग्रहण होता है। ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए, सूरज ग्रहण भी दो तरीके से होता है, एक जजवी सूरज ग्रहण और दूसरा है मुकम्मल सूरज ग्रहण। कैसे? ये तो चांद जो है मून अचानक बीच में थोड़ा ना आ गया होगा, धीरे धीरे कर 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 आया होगा। तो जब धीरे धीरे आया होगा तो ये जो हम लोगों का सूरज है वो थोड़ा सा पहले ढका होगा। ठीक है, जब थोड़ा सा कोई चीज़ ढकता है ना तो उसको बोला जाता है जजवी, यानी कि पार्शियल। तो ये चांद जब सूरज को थोड़ा सा ढकता है, मान लीजिए इतना ढक दिया आधा, तो उसको क्या बोलेंगे? जजवी सूरज ग्रहण। लेकिन जब चांद पूरी तरीके से सूरज के अपने चपेट में ले लेता है, मतलब पूरी तरीके से ढक देता है चांद सूरज को, तब उसको बोला जाता है मुकम्मल सूरज ग्रहण। ठीक है, अब आगे देखिए, जब सूरज ग्रहण लगता है ना तो एक पॉइंट मैं लिख दी हूँ, नंगी आंखों से सूरज ग्रहण को कभी नहीं देखना चाहिए, क्योंकि उस वक्त बहुत सारी मतलब हानिकारक किरणें आती है जो हमारी आँख की रोशनी भी लेकर जा सकती हैं। ठीक है, हम लोग अंधे भी हो सकते हैं, इसीलिए नंगे आंखों से हम लोगों को सूरज ग्रहण नहीं देखना चाहिए। इसके लिए एक अलग टाइप का चश्मा आता है, उसको पहनकर अगर आप लोगों को देखना है तो देख सकते हैं। यहाँ तक सूरज ग्रहण समझ में आया। अब हम लोग चलिए समझते हैं कि चांद ग्रहण किसे कहते हैं। ठीक है, तो लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए जरा आगे समझिए कि चांद ग्रहण किसे कहते हैं। इंग्लिश में बोला जाता है लूनर इक्लिप्स और हिंदी में बोला जाता है चंद्र ग्रहण और उर्दू में बोला जाता है चांद ग्रहण। ठीक है, तो देखिए पहले क्या हुआ था सूरज ग्रहण में कि बीच में क्या आ गया था, चांद आ गया था, जिससे परछाई पड़ रही थी हम लोग के पृथ्वी पर और सूरज ग्रहण हो रहा था। इसमें होता क्या है कि सूरज के चारों तरफ तो पृथ्वी चक्कर लगाता ही रहता है और ये जो चांद पृथ्वी के चारों तरफ चक्कर लगाता है वो चक्कर लगाते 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 इधर आ जाता है और बीच में आ जाता है हम लोग का पृथ्वी। तो ठीक है, यहाँ पर सूर्य का प्रकाश हम लोग के पृथ्वी तक आ जाता है, लेकिन जो सूर्य का प्रकाश हम लोग के चांद तक आ रहा था उसको बीच में आकर कौन रोक लिया, पृथ्वी रोक लिया। अब ये जो सूर्य का प्रकाश पृथ्वी ये मून तक आ रहा था, चांद तक, उसको पृथ्वी ने रोक लिया और रोकने के बाद इस पृथ्वी का जो परछाई है इस चांद पर पड़ने लगती है, जिसको हम लोग बोलते हैं कि चंद्र ग्रहण लग गया है, यानी कि चांद ढका हुआ दिख रहा है। किसकी परछाई पड़ती है चांद पर? पृथ्वी की परछाई पड़ती है, जिसको हम लोग बोलते हैं कि चांद ढका या फिर कटा हुआ दिख रहा है। ठीक है, तो इसी को बोला जाता है चंद्र ग्रहण। इसमें ध्यान रखना है, सूरज ग्रहण में सूरज और पृथ्वी के बीच में चांद आ जाता है और चांद ग्रहण में सूरज और चांद के बीच पृथ्वी हम लोग की आ जाती है और जिसकी वजह से पृथ्वी का परछाई चांद पर पड़ता है और उसको बोलते हैं चांद ग्रहण। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट, फिर मैं आगे समझाती हूँ। अब आगे समझिए 2009 का सूरज ग्रहण। जो 2009 में सूरज ग्रहण लगा था ना, वो 21वीं सदी का सबसे बड़ा सूरज ग्रहण था, जो 2009 में 22 जुलाई को लगा था, 22 जुलाई 2009। ठीक है, वो सूरज ग्रहण 21वीं सदी का सबसे बड़ा सूरज ग्रहण था। ऐसा सूरज ग्रहण 100 सालों में एक ही बार लगता है, देखने को मिलता है। ठीक है, और इसके लिए अमेरिका के साइंसी तहकीकी अदारा नासा के एक साइंसदान जे एंडरसन जो 20 सालों से इस पर तहकीक कर रहे थे। मतलब ये जो अमेरिका का एक साइंसी तहकीकी अदारा है, यानी कि साइंस रिसर्च इंस्टीट्यूट है नासा, उसके एक साइंसदान है, साइंटिस्ट जे एंडरसन। ठीक है, इन ये ना 20 सालों से तहकीक कर रहे थे, रिसर्च कर रहे थे किस चीज़ के बारे में, ये जो 2009 में सूरज ग्रहण लगने वाला था उसके बारे में 20 साल से वो रिसर्च कर रहे थे, इस पर तहकीक कर रहे थे। और उन्होंने 2008 ही ईस्वी में 200 सफ़ात पर तफसीली से रिपोर्ट पेश की थी। मतलब जो 2009 में 22 जुलाई 2009 को सूरज ग्रहण लगने वाला था, उस सूरज ग्रहण के बारे में इन्होंने 2008 ईस्वी में ही 200 पेज पर एक तफसीली से विस्तार से लिखकर एक रिपोर्ट पेश की थी। और उस रिपोर्ट में जे एंडरसन बताए थे कि जो 2009 में सूरज ग्रहण लगने वाला है वो कैसे लगेगा, कैसे दिखेगा और उस सूरज ग्रहण को देखने के लिए सबसे अच्छा जगह कहाँ होगा। ठीक है, और उसमें उन्होंने बताया कि मुनासिब तरीन मुकाम जो है ना वो Taregna है, यानी कि वो 200 सफ़ात जो उन्होंने रिपोर्ट तैयार की थी उसमें ये भी बताया था कि जो 2009 में जो सूरज ग्रहण लगने वाला था उस सूरज ग्रहण को देखने के लिए जो सबसे अच्छा जगह है वो है Taregna. और Taregna क्या है, Aaryabhatt का रिसर्च सेंटर है, वहीं पर था। और फिर से Taregna का नाम रोशन हो गया, फिर से Taregna क्या हो गया, मशहूर हो गया। और जुलाई 2009 ईस्वी के पूरे महीने में मुल्की गैर मुल्की अखबार में इस खबर क्या होने लगी, छपने लगी। मतलब जुलाई का महीना 2009 आ गया और जुलाई का महीना भी आ गया और जुलाई के महीने में चारों तरफ ये खबर फैल गई, चारों तरफ शोर मच गया कि 2022 जुलाई को क्या लगेगा, सूरज ग्रहण लगेगा। अखबार में, न्यूज़ चैनल में, हर जगह ये बात फैल गई। फिर क्या हुआ, मुल्क और गैर मुल्क के साइंसदां जुलाई 2009 ईस्वी को बिहार की राजधानी पटना पहुंचने लगे। ठीक है, जितने भी अपने मुल्क के या फिर गैर मुल्क के साइंटिस्ट थे, वैज्ञानिक थे, वो 2009 ईस्वी में जुलाई के महीना में बिहार के राजधानी पटना आने लगे, क्योंकि पटना के दक्षिण 30 किलोमीटर दूर ही है ना Taregna, ठीक है। तो वहाँ पर पटना आ गए और फिर Taregna में वो जाने लगे। अमेरिका के नासा और इसरो जैसे साइंसी तहकीकी अदारा से साइंस साइंस और पोलैंड के साइंसदां भी क्या हो गए, पहुंच गए। यहाँ तक कि नैनीताल के रिसर्च इंस्टीट्यूट के साइंसदां भी पहुँचे। यहाँ पर जो अमेरिका का साइंसी तहकीकी अदारा था, मतलब रिसर्च इंस्टीट्यूट था, कौन कौन सा, नासा और इसरो, उसमें के बड़े बड़े वैज्ञानिक आए, साइंस आए, और पोलैंड के बहुत बड़े साइंटिस्ट भी आए, बहुत सारे साइंस आए। यहाँ तक कि नैनीताल के रिसर्च सेंटर, रिसर्च इंस्टीट्यूट के साइंसदानों की टीम भी आ गई, वैज्ञानिकों की टीम भी आ गई और पूरे Taregna में आकर पहुँच गए लोग। और वहाँ पर बेसब्री से वो लोग इंतज़ार करने लगे कि सूरज ग्रहण कब लगेगा। हज़ारों की तादाद में आम लोग भी ख़ास किस्म के चश्मे लगाए इंतज़ार कर रहे थे सूरज ग्रहण को देखने के लिए। मतलब जो 22 जुलाई को सूरज ग्रहण लगा लगने वाला था, उस दिन सभी जगहों से साइंटिस्ट Taregna में आ गए थे। हज़ारों लाखों की तादाद में आम लोग भी पहुंच गए थे और एक अलग किस्म का चश्मा लगाकर क्या कर रहे थे, वो सूरज ग्रहण को देखने का इंतज़ार कर रहे थे कि कब सूरज ग्रहण लगेगा। और टाइम कब था, सुबह पाँच बजकर उनतीस मिनट। और आखिर वो वक्त आ ही गया, सुबह पाँच बजकर उनतीस मिनट और अंठावन सेकंड का वो लम्हा आ ही गया और सभी लोग का इंतज़ार ख़त्म हुआ। लेकिन सूरज लगने से कुछ ही मिनट पहले क्या हो गया, चारों तरफ पूरा तेज़ हवाएं चलने लगी, पूरा अंधेरा हो गया चारों तरफ, सारे जानवर परिंदे सब क्या हो गए, डर, डरे सहमे हो गए, ठीक है, और अपने अपने घोंसले में जाकर घुस गए, ठीक है। मतलब चारों तरफ अंधेरा, ऐसे लग रहा था कि फिर से रात हो गई। सुबह का समय था लेकिन ऐसे लग रहा था कि दोबारा रात हो गई। चारों तरफ अंधेरा, तेज हवाएं बहुत ही तेज, और इस तरह का नज़ारा देखकर सभी लोग घबरा गए। और उसके बाद से सूरज ग्रहण लग गया लेकिन कोई नहीं देख पाया क्योंकि चारों तरफ अंधेरा था और फिर वो लोग नहीं देख पाए, उन्हें फिर से वापस जाना पड़ा। जितने भी साइंटिस्ट आए थे Taregna से, उन्हें फिर से वापस बिना देखे भेज दिया गया, ठीक है, वो चले गए। क्यों नहीं, क्यों चले गए? क्योंकि वो सूरज ग्रहण को नहीं देख पाए, अंधेरा चारों तरफ छा गया था, तेज हवाएं, मतलब क्लाइमेट ही चेंज हो गया था, ठीक है। तो अब इस तरह का सूरज ग्रहण देखने के लिए ना फिर से आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, 123 सालों का इंतजार करना पड़ेगा, फिर उसी तरह का सूरज ग्रहण लगेगा 123 साल के बाद। अब पता नहीं 123 साल के बाद हम लोग जिंदा रहेंगे या फिर मरेंगे, ये तो निश्चित है कि हम लोग मर जाएंगे। आगे के जनरेशन के लोग होंगे वो 123 साल के बाद देख सकेंगे सूरज ग्रहण के, और उस वक्त के वैज्ञानिक साइंटिस्ट देख सकेंगे। अब पता नहीं उनके नसीब में लिखा होगा कि नहीं, फिर 2009 की तरह ना हो जाए, चारों तरफ अंधेरा छा जाए, हवा पानी ना आ जाए, ठीक है, इस तरह का हो जाएगा तो फिर दोबारा नहीं देख पाएंगे लोग वो लोग, है कि नहीं। तो यहीं पर आप लोगों का आकर चैप्टर कंप्लीट होता है, Aaryabhatt aur Taregna, ठीक है। अब चलिए इसके क्वेश्चन आंसर की तरफ चलते हैं।
Aaryabhatt aur Taregna, हाँ सबसे पहला सवाल आता है मारूजी सवालात का, ठीक है, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का। सबसे पहला सवाल है आर्यभट्ट की पैदाइश कहाँ हुई? तो आर्यभट्ट की पैदाइश बिहार में हुई थी, ऑप्शन नंबर ए लगा दीजिएगा, बिहार के पटना में ही ना हुई थी, बिहार का राजधानी पटना ही है तो बिहार इनडायरेक्टली हो जा रहा है, है कि नहीं। दूसरा सवाल है आर्यभट्ट ने अपना तजर्बागाह कहाँ कायम किया? तो आर्यभट्ट ने अपना तजर्बागाह यानी कि रिसर्च सेंटर Taregna में कायम किया था, Taregna में अपना रिसर्च सेंटर बनाया था, तो ऑप्शन नंबर बी टिक कर दीजिएगा, ये आंसर हो गया। तीसरा नंबर सवाल है हिंदुस्तान में गुप्त अहद को कैसा दौर कहा जाता था? ये आप लोग जान दी जान लीजिए, ये मैं बताना भूल गई थी। गुप्त दौर को सुनहरा दौर कहा जाता था। गुप्त दौर मतलब समझते हैं चंद्रगुप्त मौर्य का समय को क्या बोला जाता है? गुप्त दौर कहा जाता है। जब चंद्रगुप्त मौर्य का शासन था तो उसी वक्त के दौर को गुप्त दौर कहा जाता था, कहा जाता है और उसको सुनहरा सुनहरा दौर कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि उस वक्त का दौर ना, दौर में जो तालीम और तरबियत लोग थे उनकी बहुत ज़्यादा क्या की गई थी, उनकी ज़्यादा रिस्पेक्ट दिया जाता था और उसी दौर के थे हमारे आर्यभट्ट, उसी दौर में पैदा हुए थे और उनको भी बहुत ज़्यादा सम्मान मिला। ठीक है, तो इसमें आप लोग तीन नंबर के क्वेश्चन में कितना नंबर टिक लगाएंगे? सी, ऑप्शन नंबर सी लगा दीजिएगा, सुनहरा दौर। ठीक है, चार नंबर सवाल है आर्यभट्ट का ताल्लुक किस अहद से था? मतलब आर्यभट्ट किस दौर से से ताल्लुक़ रखते थे? वही गुप्त दौर, गुप्त दौर से ही वो ताल्लुक़ रखते थे, उनको बहुत ज़्यादा सम्मान मिला। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए लगा दीजिएगा, गुप्त अहद। पाँच नंबर सवाल, आर्यभट्ट ने किस साइंसदां की रहनुमाई की थी? ये ज़रा आप लोग समझ लीजिए, ये मैं बताना भूल गई थी। आर्यभट्ट ने पाइथागोरस नाम के साइंटिस्ट का क्या किया था, रहनुमाई की थी। पाइथागोरस साइंटिस्ट आप लोग जानते नहीं है, मैथ में पढ़ना है, मैथमेटिशियन थे पाइथागोरस, परिमेय आप लोग पढ़े होंगे, तो वही पाइथागोरस ने ही बनाया था। और उस पाइथागोरस जो साइंटिस्ट थे उनकी रहनुमाई हमारे आर्यभट्ट किए थे। रहनुमाई मतलब गाइड, मतलब हमारे आर्यभट्ट पाइथागोरस को गाइड किए थे, दिशा निर्देश दिए थे कि कैसे क्या करना है। ठीक है, तो सोचिए कितने बड़े हमारे आर्यभट्ट साइंटिस्ट थे जो पाइथागोरस जैसे साइंटिस्ट को रहनुमाई किए थे, गाइड किए थे। ठीक है, अब आगे आता है मुख्तसर सवालात, लघु उत्तरीय प्रश्न। सबसे पहला सवाल है सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण का मुख्तसर तारुफ पेश कीजिए। सूरज ग्रहण और चांद grahan kya hai ये आप लोगों को बताना है और मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ, आप लोग खुद से लिखेंगे, पाँच या फिर दस जुमले में लिखने हैं। ठीक है, दूसरा सवाल है आर्यभट्ट की जाय पैदाइश और तारीख़ पैदाइश पर रोशनी डालिए। मतलब आर्यभट्ट की जाय पैदाइश यानी कि किस जगह पर पैदा हुए और तारीख़ पैदाइश यानी कि किस तारीख़ को पैदा हुए, ये आप लोगों को बताना है। ठीक है, तो आप लोग अपने से लिखेंगे, मैं आर्यभट्ट के बारे में ऑलरेडी सब कुछ बता चुकी हूँ। ठीक है, तीसरा सवाल है Taregna के महल वकूफ़ पर पांच जुमले लिखिए। जो आर्यभट्ट का Taregna रिसर्च सेंटर था उसके बारे में लिखना है कि वो कहाँ था, पटना से तीस किलोमीटर जुनूब की ओर किधर था, जुनूब की ओर मसूरी के नज़दीक था, जो शुरू में लिखवाई थी ना, वो वाला आपको लिख देना है। सोन नदी और पुनपुन नदी के बीच Taregna, मतलब Taregna के बारे में आप लोगों को बताना है, ठीक है। चार नंबर सवाल है, क्या सूरज ग्रहण को नंगी आंख से देख सकते हैं? अगर नहीं तो क्यों? ये भी मैं बताई हूँ, सूरज ग्रहण को नंगी आंख से नहीं देख सकते क्योंकि उससे जो किरणें आती हैं वो हमारी आंखों के लिए हानिकारक, खतरनाक होती हैं, ठीक है, और वो हमारी आंखों की रोशनी भी लेकर जा सकती हैं। पाँच नंबर सवाल है, 2009 ईस्वी के सूरज ग्रहण की अहमियत बयान कीजिए। मतलब जो 2009 में सूरज ग्रहण लग गया था, इसकी क्या अहमियत है, क्या ख़ास बात है, ये आप लोगों को बताना है। तो ये आप लोग खुद से लिखेंगे, पाँच दस सेंटेंस में लिख देना है। हो गया। अब बात आती है तवील सवालात की, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की, जिसमें बड़ा बड़ा आंसर लिखा जाता है। पहला सवाल है, सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण के इस बाब पर तफसीली रोशनी डालिए। यानी कि आप लोगों को बताना है कि सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण किसे कहते हैं, इसको तफसील से विस्तार से बताना है, क्योंकि ये तवील सवालात है तो आपको लंबा चौड़ा लिखना ही पड़ेगा सूरज और चांद ग्रहण के बारे में, तो आप लोग अपने हिसाब से लिखिएगा, ठीक है। दूसरा सवाल है, Aaryabhatt के साइंसी कारनामों का तफसीली जायजा लीजिए। Aaryabhatt जो साइंसी, Aaryabhatt का जो साइंसी कारनामा था, वो जितने भी साइंसी रिसर्च किए थे, खोज की थी, उन उन सभी कारनामों पर तफसीली से विस्तार से आप लोगों को लिखना है, ठीक है। तो Aaryabhatt के बारे में आप लोग विस्तार से लिख दीजिएगा। ये होता है आप लोगों का तवील सवालात कंप्लीट, और उसके साथ साथ ये चैप्टर भी कंप्लीट, चैप्टर नंबर 11, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 12 को स्टार्ट करेंगे और उसको भी बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट करेंगे। यहाँ तक समझ में आ गया? लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास, और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।